एक और विशे जो काफी समवेदनशील है, मगर उस पर बहुत चर्चा नहीं होती है, वह है अनौपचारिक रिष्टे जो इस सुन्दर उम्र में होते हैं, जिसमें हम हैं, अपने बारे में थोड़ी अच्छी बाते कहनी थी, आजकर लोग शारिरिक संबंद बनाते हैं, लेकिन इन रिष्टों में जादा भावना ही नहीं होती, हम इस विशे पर आपकी राए जानना जाते हैं, अगर लोग अपनी मर्जी से ऐसे रिष्टे बनाते हैं, तो क्या ये सही है, या ये क्या है? क्या मैं एक चुटकुला सुना सकता हूँ? बिलकुल, मुझे चुटकुले पसंद है एक मिसिस भाटिया थी, कोई भाटिया तो नहीं है, मैं नाम बदल सकता हूँ एक मिसिस भाटिया थी, जिनकी शादी की पचासवी वर्षगांट थी, वर्षगांट मनाने के बाद, अगले दिन उन्होंने तलाग की अरजी दे दी जज ने तलाग की अरजी देखी, वो एक अच्छी परिवारिक मित्र भी थी, तो उसने उन्हें बुला कर पूछा, आप अपने पती को तलाग क्यूं देना चाहती हैं, वो इतना प्यारा अदमी है, आप उसे तलाग क्यूं देना चाहती हैं, आप किस आधार पर उसे तलाग दे रही हैं, वो बोली, वो मेरे साथ वफादार नहीं रहे, वो मुझे धोका देते रहे हैं, आप इस नतीजे पर कैसे पहुँची, आपने कल ही शादी की पचासवी वर्षगांठ मनाई थी, कल तक तो आप ठीक थी, फिर क्या हो गया, मुझे बीते दिनों की बहुत याद आ रही थी, तो मैंने फोटो एल्बम पलटना शुरू किया, फिर मैंने देखा कि मेरे पाँच बच्चों में कोई भी उनके जैसा नहीं दिखता, दिखिए, अभी क्या आपको याद है, कि दस पीड़ी ही पहले आपकी दादी की दादी की दादी की दादी कैसी दिखती थी? नहीं, मगर उनकी नाक अभी आपके चेहरे पर मौजूद है, आपके शरीर को याद है, हाँ या ना? आपके शरीर को लाखों साल पहले आपके पूर्वजों की तवचा का रंग भी याद है, अभी तक वो भूला नहीं है, तो जिसे आप मेरा शरीर कह रहे हैं, वो यादों का एक बहुत बड़ा संग्र है, है ना? आपके दिमाग में मौजूद यादाश्ट बहुत कम है, आपके शरीर में मौजूद यादाश्ट, उसमें क्रमिक विकास की यादे हैं, जैनिटिक यादे हैं, कर्म की यादे हैं, व्यक्त और अव्यक्त स्तर की यादे हैं, धेर सारी यादे हैं, आपको लगता है कि अभी आपको चलना आता है, लेकिन ऐसा सिर्फ इसलिए है, क्योंकि आपके शरीर ने वो यादास्त बनाई है, अगर आपका शरीर उसे भूल जाए, तो आप चलना ही पाएंगे, इतनी यादें, आप जो छोटी से छोटी चीज़ करते हैं, आप जानते हैं कि क्या खाना है, क्या न ही करते रहता है, अगर आप यहां से यहां तक चलें, तो पचास अलग-अलग तरह की हल्की महके होंगी, हो सकता है कि आप उस पर ध्यान न दें, मगर शरीर उसे इकठा भी करता है, और पहचानता भी है, वो लगातार पहचानता रहता है, इसलिए आप जानते हैं कि सुग आप जागरुकता के साथ अपनी शारीरिक यादास्त बना सकते हैं, या बस धेर सारी यादास्त अंदर लेकर धेर सारी शारीरिक उल्जन से गुजर सकते हैं, तो जहां कहीं भी प्रभाव होता है, मुझे पता नहीं कि आपकी पीढ़ी में लोग अभी ये चीज़ें जान तो वे उसे नहीं लेंगे, वो कहेंगे वहां रख दीजे, अगर आप उन्हें तिल देने की कोशिश करें, तो वो कहेंगे उसे वहां रख दीजे, क्योंकि उन्होंने कई पदार्थों की पहचान कर ली है, जो आसानी से आपकी यादाश्त को लेकर मुझ तक पहुँचा स क्योंकि हम यादाश्त नहीं कठी करना चाहते, क्योंकि अगर मैं इसे बस छूता हूँ, तो ये इसे भी याद रखता है। आप अपने चार दोस्तों के साथ इसे आजमा कर देखें, आप उनके हाथों को छूएं, याद रखने की कोशिश ना करें, हर दिन बस उनके हाथ छूएं और भूल जाएं, कल अगर वो आकर आपको छूता है, आप जानते हैं कि ये उसका हाथ है, है न? तो शरीर याद रखत ये दिमाग में नहीं है, शरीर की यादाश्त होती है, इसे रुनानू बंद कहते हैं, जब यौन संबंद बनते हैं, या ऐसी कोई अंतरंगता होती है, जिसमें विचार, भावनाएं और शरीर शामिल हो, तो आपके शरीर में जो यादाश्त रह जाती है, वो बहुत इसलिए कहा गया है, कि आपको इसे जितना हो सके उतना सरल रखना चाहिए, कुछ दूसरे पहलू है, जहां कुछ तांतरिक प्रक्रियाओं में ऐसी चीजें होती हैं, वे सालों तक खुद को तयार करते हैं, ताकि शरीर से इतनी दूरी बना ली जाए, कि शरीर कहीं से कोई की यादाश्ट न उठा पाए, इसे एक साधना की तरह किया जाता है, बेलगाम संभोग की तरह नहीं, तो सवाल नैतिक्ता का नहीं है, सवाल ये है कि आप अपने जीवन में अपने साथ क्या करना चाहते हैं, अगर आप इस तरह जीना चाहते हैं, कि आपके जीवन में आपका भौतिक शरीर नहीं, तो आपको शरीर की यादाश्ट को जितना हो सके, उतना सरल रखना चाहिए। इसलिए सादा भोजन, लोग बिल्कुल सादा भोजन करते हैं। अब भी मैं दिन में एक बार भोजन करता हूँ, और भोजन में सिर्फ एक चीज खाता हूँ, दस नहीं, मैं वो चीज़ें दूसरे दिन खालूँगा, मगर आज मैं सिर्फ एक चीज खाऊँगा। क्योंकि काफी फर्क आप आजमा कर देखिए, सिर्फ मेरे कहने पर मत जाएए। खास कर जब आपकी परिक्षा का समय आता है, सादा भोजन कीजिए और देखिए कि उससे कितना फर्क पड़ता है। आपकी बुद्धी कैसे काम करती है, आप कितना सतर करेते हैं, सब कुछ। तो आप खुद को क्या बनाना चाहते हैं, आप खुद को एक सेक्शुल सूपरनोवा बनाना चाहते हैं या… कुछ लोगों का ऐसा इरादा हो सकता है, ये उनके उपर है, मगर आप अपने जीवन के साथ क्या करना चाहते हैं, ये आपको तै करना होगा। अगर आपने ये तै किया है, तो ये बहुत महत्वपूर्ण है कि आप अंजाने में भारी मात्रा में यादे ना इकठी करें। क्योंकि बाद में आप देखेंगे कि आपके लिए शान्त और खुश रहना बहुत मुश्किल होगा। चाहे कुछ भी अच्छा हो रहा हो, क्योंकि शरीर में उल्जन भरी यादे मौजूद हैं, जब इसी प्रकृती का कुछ और आता है, तो शरीर में उल्जन भरी उथल-थल होने लगती है। शायद आपके दिमाग में ये ना है, ये सिर्फ शारीरिक रूप से होता रहेगा, तो ये चुनाव आपको करना है। ये नैतिकता का सवाल नहीं है, ये सवाल है समझदारी से जीने का। झाल के का झाल कर दो हो, ये समझदारी से हो, ये समया हो, ये समया है।